आईपियल रेटेशन के लिए सबी खिलाडियों की लिस्ट जारी हो चुकी है चार धाकड खिलाडियों को किसी वी फरेंचैजी ने रेटेन नहीं किया दरसल आईपियल मेगा उक्षन में भी ये खिलाडी अंसूल्ड रह सकते हैं ये खिलाडी बहुत ही खराफ फॉर्म से भी चूज रहे हैं ऐसे में इन खिलाडियों के करियर पर तलबार लटकती हुई दिखाई दे रही है आईए जानते हैं इन खिलाडियों के बारे में दरस पहले खिलाडी है किदर जादव किदर जादव 2010 से ही IPL का हिस्सा रहे है IPL में जादव का प्रदर्शन भहुती साधा रन रहा था रहसल 2018 से 2020 तक जादव CSK के लिए खेले उसके बाद 2021 में उने Sunrise हैदराबाद ने खरीत लिया था लेकिन वो उमीदों पर खड़े नहीं उतर सके IPL 2021 में जादव ने 6 मैचों में सिर्फ 55 रन बनाए है वहीं जादव की उमर भी बढ़ रही है ऐसे में उनकी 35 साल की उमर और फॉर्म को देखते वे कोई भी टीम उन पर दाव नहीं लगाना चाहेगी दरसल IPL मेगा उक्षन में शायद ही कोई फ्रेंचाइजियोंने खरीदने में दिल्चस्पी दिखाए वहीं दूसरे गिलाडी हैं शुरेश रैना मिस्टर आइपिल के नाम से फेमस शुरेश रैना शुरवास से ही CSK की टीम का हिस्सा रही है आइपिल 2021 में रैना बिल्कुल भी अपनी लाय में नजर नहीं आए उनका बल्ला खामोश रहा रैना ने आइपिल 2021 के 12 मैचों में केबल 160 रन ही बनाए वहीं गुजरे सीजन के फाइनल में महिंदर सिंग धोनी ने उन्हें टीम की प्लेंग 11 में भी जगा नहीं दी थी उनकी उम्र का सर उन पर दिखने लगा है अब फिल्डिंग में भी रैना फूरती नहीं दिखा पाते हैं वहीं आपको बता दें CSK के टीम ने उन्हें इस साल रिटेन नहीं किया वहीं अगर तीसरे किलाडी की बात की जाये तो वो है दिनिश कार्थिक कभी टीम इंडिया के दिगज बल्लेबाज रहे दिनिश कार्थिक अब खरा फर्म से गुजर रहे हैं वहीं IPL 2021 में KKR की तरफ से केलते वे दिनिश कार्थिक ने 17 मैचों में 220 रन बनाए हैं वो पूरे सीजन रन बनाने के लिए तरस्ते रहे वहीं आपको बता दें कार्थिक ने KKR की कपतानी बीच में ही छोड़ दी थी ताकि अपने खिल पर फोकस कर सके लेकिन उसका नतीजा कुछ भी नहीं निकला कार्थिक ने टीम इंडिया के लिए तीनों ही फॉर्मेट में क्रिकेट खिला है लेकिन अब वो 36 साल के हो गए है इस उम्र में काफ़े क्रिकेटर्स रेटार्मेंट ले लेते हैं ऐसे में IPL मेगा उक्षन में शायद ही कोई भी टीम उनको अपने खेमे में शामिल करे केक्यार की टीम ने इस साल उने रिटेन नहीं किया वहीं चौते गलाडी हैं चेतिसवर पुजारा टीम इंडिया के टेस्ट टीम के स्थम्प चेतिसवर पुजारा को IPL में खेले वे अर्सा हो गया है उन्होंने आखरी IPL मैच 2014 में पंजाब किंग्स की तरफ से खेला था महीं 2021 में CSK की टीम ने उनको 20 लाग रुपे में खरीद देता लेकिन उनको एक भी मैच खेलने का मौका नहीं मिला IPL में पुजारा ने को 30 मैचों में 309 रन बनाए जिसमें केवल एक हाफ सेंचुरी शामिल है पुजारा को हमेशा ही टेस्ट करकेटर समझा गया है उनको T20 खेलने का ज़्यादा मौका नहीं मिला काफी दुनों से वो रन बनाने के लिए भी जूज रहे है उनका IPL करियर खत्म होनी की करगार पर है ये थे वो चार खिलाडी जिनका IPL में अनसोल्ड रहना लगवक्त तहवाना जा रहा है आपको क्या लगता है हमारे कमेंट ब्लॉक्स में जरूर बताएं